सबी को करणाम जी हम सब को बीदित है कि समय का चक्र किस्च के लिए भी रुपता तो नहीं जैसे कि ये जो सरीर है पहले बालक था एक समय में ये यूबा रहता है समय चलते चलते ये ब्रिद्धपन में चलता है और अन्ती में ये मृत्य को भी प्राप कर लेते हैं ज्यान तो सब को है कि जाते से धुरुब मृत्युरत धुरुबम जन्म मृत्य चला हम कहते रहते हैं कि जिसका जन्म होता है उसका मृत्य होगा और जो मृत्य को प्राप्त करते हैं वो जन्म भी लेते हैं लेकिन ये इतने ग्यान की गेहराई में जाने के बाद भी हम ये नहीं सोचते कि हम क्यों सत्य को पाना नहीं चाहते हैं हम ये सोचते नहीं कि अवज से ही हम क्यों परमात्मा की और नहीं जा रहे हैं हमने इस सरीर से परे होते हुए अपने आपको ढूड़ने का प्रयास क्यूं नहीं दिया। हम एक उदारन से यह समझ सकते हैं कि जैसे गोतम बुद्ध है एक राजकुमार थे जिसका नाम सिर्दार तो गोतम था। उनके पास धन, महल तथा उनकी इक्छा के मुताबिक सब कुछ उनके पास था। लेकिन फिर भी जब उनको यह पता चला कि यह जो शरीर है वो नास्वान है। यह बीमारी को भी तथा मृत्य को भी प्राप्थ कर सकती है। तब उन्होंने उसी समय अपने उस राज्य को, अपने धन को, अपने पत्नी और पुत्र अर्था की परिवार को त्याकते हुए सत्य को जानने की इक्छा के। जिसके कारण अतिन्त तक और पठोर तपस्या के बाद उनको बोध हुआ, उनको ज्यान पराप्थ हुआ। आज हमें ये ज्यान हो चुका है कि हम परमधाम से आये हुए हैं। हम वाणी के माध्यम से तथाणी को सास्त्रों के माध्यम से प्रमाण देती हुए ये कहते हैं कि हम परमधाम के ब्रह्मिश्ष्टिया हैं। लेकिन प्रश्ण हमें ये करना जरूरी है कि जो गौतम बुद्ध है और हम है, क्या हम में जमिल आसमान की फरक नहीं। ये जो प्रश्ण है कि हमारा घर कौन है, कौन सा है, कहा है, हमारा सच्चा सुरुक क्या है, परमात्मा का सत्य सुरुक कैसे दिखता है, क्या सिर्फ प्रश्ण करने से, क्या सिर्फ सब्द के ग्यान प्राप्त कर लेने से ही, क्या हम चुपचा बेठे रहें। या स्रिफ हमें इसी सब्द के ज्ञान में उलस्ते हुए ही रहना है मुख्य बाद यही है कि ज्ञान भले ही कितना भी मिठा हो लेकिन ज्ञान सिर्फ बुद्धी तक ही रहती है लेकिन जब वही ज्ञान अनुभुती के इस्तर पर पहुंचती है तो वो ज्ञान अब विवेक बन जाती है तो उस कारण से यदि हम सच में चाहते हैं कि हम उस ज्ञान के अनुहुती करें तो वसे ही कथनी से बढ़ कर हमें करनी और रहनी में आना ही चाहिए कथनी से हमारे मन और बुध्धी तथा हमारे आचरन में हलका सा प्रवाब पढ़ता है लेकिन जब हम सच में आचरन में उसको उतारते हैं तो हर जीवन में उसका प्रवाब दिखाए देता है वानी में भी कहा गया है कि ये जो वानी है इस दुनिया की सुपनिक बुद्ध की वानी नहीं है ये वार्णी निराकार से पार थे तिन पार के भी पार की बात करती है आज जो हम सोय हुए है सूता होई सो जागियो जागया बेठा होई बेठा ठाड़ा होई यह ठाड़े पक भरे आगे सो जो कोई भी सोया हुआ है उसको जागने की अजर्रत है उसको अपने एक एक कदम को बढ़ाने की जुर्यत है यदि हम अपने एक पग को भी बढ़ाते हुए दिन परभती दिन आगे बढ़ते हैं तो अवश से ही हम अपने मनजिल तक पहुंसने में कोई भी हम प्रशने खड़ा नहीं कर सकते कि हम नहीं पहुँचेंगे, हम जरूर पहुँचेंगे, लेकिन अवज से ही जो बेक्ती एक पग भी नहीं चला, वो कभी भी एक अलपना और सपना नहीं देख सकता कि वो मनजिल तक पहुँच जाएगा, तो इस कारण से हम ये प्राथरा करते हैं कि अवज से ही दीन में हम ये एक पग भी अपने प्राणनात के लिए, अपने परमात्मा के लिए और स्वयम अपने लिए भी चलाते हैं, तो वैसे ही वो अनुर्थी की और हम पहुँच जाएगे, यही कहते हुए, मैं अपने इस दो सब्दा को यहीं विराम करना चाहता हूँ